पूल कितना भी सुन्दर हो तारीफ खुश्बू की ही होती है और इंसान कितना भी वड़ा हो लेकिन कदर उसकी अच्छाईयों की ही होती है दोस्तों बात हो रही है आज फिल्म इंडस्टी के चार्मिंग हीरो विनोध महराजी की आज उनका बड़े है और आज ही के दिन यानी 13 फरवरी 1945 को अमरे सर में उनका जन्म हुआ था विनोध महरा ने एज चाईड आर्टिस्ट अपने केरियर की शुरुआत की 1958 में आई फिल्म रागिनी से इस फिल्म में उन्होंने किशोर कुमार के बचपन का रोल पले किया था मगर एज ए हीरो उनकी पहली फिल्म आई 1971 में नाम था एक थी रिता ये फिल्म एक इंग्लिश प्ले पर अधारित थी जिस प्ले का नाम था एक गर्ल कॉल रिता 1965 में आल इंडिया टैलेंट कॉंटेस्ट हुआ था जिसमें लगभग 10,000 लोगों ने पाटिसिपेट किया था उसमें विनोद महरा जी भी थे और विनोद महरा जी उस टाइम दूसरे नंबर पर आये थे और ये बाजी हमारे काका यानि राजेश खन्ना जी ने जीती थी दोस्तो इसके बाद उनकी फिल्मों की बात करें तो 1972 में आई परदे के पीछे इसमें योगिता बाली जी ने डेबू किया था उनके अपोजिट हिरोईन थी उसके बाद रेखा जी के साथ फिल्म एलान फिर अमर प्रेम लाल पत्थर और अनुराग जो की 1972 में आई थी जिससे विनोद महरा जी को बहुत ज़्यादा फाइदा हुआ और वो ऐस ए इस्टैबलिश एक्टर इस्टैबलिश हो गए बहुत बहतरीन काम किया था विनोद महरा जी ने इस फिल्म में विनोद महरा जी ने अपने 20 साल के लंबे करियर में लगबग 100 फिल्मों में काम किया और फिल्म में हीरो से लेकर बाप तक के रोल किये और संजीव कुमार से लेकर सल्मान खान तक के साथ काम किया फिल्म पत्थर के फूल में उन्होंने सर्मान के पिता का रोल अदा किया था उनकी कुछ बहतरीन फिल्मों की बात करें तो नाम आता है नागिन, जानी दुश्मन, घर, स्वर्ग नर्क, कर्तव्या, साजन बिन सुहागन, जुर्माना, एक ही रास्ता और इसके साथ ये कैसा इंसाफ सुहिकार किया मैंने और खुददार जो की अमिताब बच्चन के साथ थी और दोस्तो विनोद महरा जी को बेस्ट एक्टर इन्हें सपोर्टिंग रोल के अवार्ड भी मिना है फिल्म अनुरोद 1977, अमरदीब 79 और बेमिसाल 1982 में ये ही नहीं विनोद महरा जी ने पंजाबी फिल्म मौजा दुबई दिया में भी एक रोल पिले किया था और उसमें वो लीड रोल में थे ये फिल्म 1985 में रिलीज हुई थी इसके बाद उन्होंने प्रोडूसर और डारेक्टर के तोर पर भी फिल्म गुरुदेव बनाई जिसमें अनिल कपूर और रिशी कपूर थे मगर फिल्म कंप्लीट होने से पहले ही महस 45 साल की उम्र में औक्टोबर के महीने में 1990 में विनोद महरा जी की हार्ट अटेक्ट से डेथ हो गई और इसके बाद गुरुदेव फिल्म को राज सिपी ने पूरा किया जो की रिलीज़ दुई 1993 में विनोद महरा जी के गुजर जाने के बाद भी उनकी कई फिल्में आई जिसमें कुछ नाम है पथर के फूल 1991, इंसानियत 1994 और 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 औरत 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 1996 में रिलीज़ होई दोस्तो विनोद महरा की बेटी सोनिया महरा ने 2007 में विक्टोरिया नंबर 203 में अपना डیبू किया था उसके बाद उन्होंने कई और फिलमों में भी काम किया और उनके बेटे रोहन महरा उन्होंने भी अपना डेब्यू 2018 में आई सिल्म बाजार से कर लिया है अपने केरियर की शरुवार कर ली है सैफ अली खान के साथ दोस्तों विनोद महरा जी अपने शांदार अबीनाय और अपने चार्मिंग लुक्स की वज़े से हम सब के दिलों में हमेशा हमेशा जिन्दा रहेंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही था फिर मिलता हूँ किसी और वीडियों